देखिए आज मैं आपको बताऊंगा ब्रह्म क्या होता है और ब्रह्म कैसे होता है और कैसे ये ब्रह्म हमारे अच्छे खासे रिष्टे को खत्म कर देता है तहस नहस कर देता है बरबात कर देता है ब्रह्म क्या होता है वो आप समझ जाएए ब्रह्म का मतलब ये होता है कि हम किसी सही बात को 100% गलत मानने लगते हैं उदारण के लिए एक रसी पड़ी थी किन्तु अंधेरे में हमें समझ नहीं आया और हम उसे साप समझ कर भाग गए अब पूरे गाओं में घूम घूम कर ये बताएंगे कि हमने साप साप देखा साप देखा सही चीज थी रसी 100% आपने माल लिया साप ये मुझे ध्यान तब आया अभी शाम के 5 बजे मैं जहां पर रुका हूँ वहां पर खिड़की से मैंने देखा कि सूर्य का प्रकाश आ रहा है और आप भी देख सकते हैं सूर्य बिल्कुल चमकता हुआ उधर दिखाई दे रहा है मुझे भी लगा इसमें आश्यर जनक बात ये थी कि ये है पूर्व दिशा और शाम के 5 बजे इधर सूर्य दिख रहा है सुभा दिखाई देता तो समझ में आता पूर्व दिशा में शाम के पाँच बजे सूर्य चमकता हुआ दिखाई दे रहा है आप देख सकते हैं ये तो शाम को पशिम में होना चाहिए था अभी देखिए आपको ये सूर्य चमकता हुआ दिखाई दे रहा होगा इधर दे रहा है देखिए ये है भ्राम ये है बहुत बड़ा भ्राम क्योंकि जब मैं परदा हटाऊँगा इस भ्राम से परदा हटेगा तो आप आश्यर चकित हो जाएंगे ये देखिए ये देखिए क्या है ये सूर्य है है बिल्कुल है एक यह झाले कि 하 यह यह नहीए उपीमघ्च रहें एक पीछे पशोनु दिशा में है निद्धिया में और सूर्छ का प्रतिरोप केंट काइं दीकर राएं तो एसे करने से बिल्कुल ऐसा लग रहरा है कि जैसे पूरुरोदिशा में शाम के समय सूर दिखाई दे रहे तो इस भ्रहम से बचे जब तक आप सच्चाई का परदा हटाएंगे नहीं सत्य को जान नहीं पाएंगे और अपने रिष्टों को इस तरह से खत्म करते रहेंगे बरबाद करते रहेंगे आप सभी के रिष्टे बने रहें आप स्वस्त रह आनंदी तरह भगवान सबकों दिर्गायु प्रदान करें यही मैं भगवान से प्राथ्मा करता हूं